नमस्कार किसान भाईयों, आप सब का सौगत है, आपके अपने चैनल खेती सलाम है, किसान भाईयों गन्ने का समय शुरू हो गया है, और इसकी तैयारी में जो भी हमें कुछ करना है, अगर हम सब चीजों का ध्यान अभी से रखेंगे निचे तोर पर तभी हम एक अच्छी उ सारी रखा गया था, गन्ने के साथ, गन्नी की जो जानकारी जो मेरे पास है, वो शेयर करने का, तो उसी क्रम में मैं इस बार भी प्रयास करऊं कि आप लोगों को मेरे पास जो भी कुछ जानकारी है, वो समय समय पर देता रहूं, देखे किसान भाईयों, ज्यादातर लोग बहुत अच्छा उत्पातन हो देखिए आज इस चैनल से यदि कुछ किसान नए है या हमारे पुराने दर्शक हैं इस चैनल पर मैं जब भी आप से कोई जानकारी शेयर करूँगा तो केवल और केवल वो जानकारी वैग्यानिक तथ्यों के आधार पर की जाएगी शेयर और जो भी वैग्यानिक संस्तूतियां हैं वैग्यानिक विदियां हैं वैग्यानिक तरीके से जो भी खेती की जाती है या करनी चाहिए मैं उसी की जानकारी आपको शेयर करूँगा और विज्ञानिक तरीके से जो भी खेती होती है उसमें यह कहा जाता है कि अच्छा उत्पा पर सही जानकारी के आधार पर की जाती है तो निश्चे तोर पर हमारा मकसद अगर हम एक एकड़ हम कोई गन्ना कर रहे हैं और उसमें हमारा उत्पादन कम है तो हमारा मकसद यह नहीं है कि इस बार दो एकड़ में करी जाए खेती जिससे कि हमारा उत्पादन बढ़ जाए और जादस हमान डाला जाए नहीं हमारा मकसद यह रहेगा इस चैनल पे कि हम उसी एक एकड़ में अपना उत्पादन जादा कैसे करें और लागत किस तरह से कम हो तो इसी करम में किसान भाई यह एक बहुत छोटी से जानकारी के साथ शुरुवात करते हैं इस बसंत काली इन गन्ने की और जैसे कि जो सही समय की बात करेंगे इस वीडियो में सब किसान भाई जानते हैं लेकिन मजबूरी वश और खासकर जो हमारा पश्ची मुत्रप्रदेश का जो किसान है खेतों में गिहूं है और गिहूं के बाद गन्ना भोता है तो सौभाविक सी बात है वो अप्रेल मई में पहुंच जाता है जून तक भी पहुंच जाता है यह थोड़ी हमारी मजबूरी है लेकिन इस बात से गन्ने को कब होने का समय तो बदल नहीं जाता है किसान भाईयो तो जो उप्यूप समय गन्ने का 15 फरवरी से और आप पूरा ही मार्ज बो दीजे 31 मार्ज टक गन्ना भोने का सही समय कारण क्या है कोई महीने से मतलब नहीं है किसान भाईयो मतलब है 20 से 30 डिगरी तापमान पे जो इस मौसम में या फिर हम बात करें 15 सितंबर से मान रहता है जो की गन्ने की आंकों को फूटने के लिए बढ़ने के लिए सबसे उप्यूक्त टेंपरेचर माना जाता है तो अब जो यह सवाल आता है कि डाक्टर साब ऐसा क्या चीज़ डालें जो बहुत अच्छा फुटा वो नहीं आप सबसे पहले अगर बो सके हैं जानते हैं नाइटरोजन फास्वरस पोटाज यूरिया से डीएपी से कुछ किसान बाई जो प्रगतिशील है वह सस्पी से खादों की पूर्ति करते हैं और पोटाज से करते हैं और यहां में एक चीज़ और कहना चाहूंगा कि सस्पी से जो खाद दी जाती है वह उसमें संस्तुती करता हूं आपसे कि गन्ये की जबुआई में अगर आप डीएपी को हटाएं तो एससपी खाद को प्योग करें उसके लिए अगला वीडियो हाला कि और बहुत सारे वीडियो खाद के गन्ये के प्लेयलिस्ट में पहले साल के भी पड़े हैं लेकिन आप फिलहाल क्या करें कि करीब करीब दो से तीन हफते पहले जब आप गन्यावने वाले मतलब फर्ज कीजिए कि आप फरवरी के आकिर में मार्च के शुरू में बहने वाले हैं तो अभी जो आप के पास जितनी भी गोबर की सड़ी खाद है भुरुरी खाद जो तैयार कर रखिया आप तो संस्तुति तो यह है कि आप करीब करीब जो है सो कुंटल प्रती हेक्टेर में इसका इस्तेमाल करें लेकिन पशू भी कम हो गए और नहीं इतनी खाद मिल पाती है तो मैं आप से अनुरूद करूँगा कि जितनी भी आपको खाद मिले हम क्या करेंगे हम कोशिश करेंग वो गोबर की सड़ी खाद भी हो जकती है या फिर मैली जो बजार में आ रही जो हमारी मील वाले दे रहे हैं उस मैली को डारेक्ट डालने की जैसी वहां से मिलती है उसकी संस्तुति मैं नहीं देता हूँ भैतर तो यह होता है कि आप उस मैली को रखके गोबर की साथ करके उसको शड़ा के अच्छे से उसकी खाद बना और फिर अगर करनी हैं तो 59 मैली नकर के आधी-धि मात्रा इसके करें आदी गोबर की खाद और आदी मैली अगर आपकी पुड़ती नहीं हो पारी है तो और अच्छी के तिंन पहले करीप तो से तीन दिन पहले जब हम खाद डालते हैं तब जो वो खाद है उसमें जो जीवारू jeness होते हैं जमीन में उनकी जर्णा क्रिया नहीं होती है और वो जो पोशक्तं हैं वह बुआई के समये दो दिन दालने से पहले फसल कुंण कुंण नहीं मिल पाते हैं रस्पत जो आप 15-20 दिन पहले अपनी डाल देंगे छोटी चीक रिया है इसमें कोई खर्चा नहीं है और मैं बात करूंगा इनी चीजों पर आगे भी जो वीडियो आएंगे कि हमारा अपने दिमाग से निकाल दीजे कि हमको ज्यादा खर्चा करना है हम मुहिम वही तो ढूँए इस बार अपनी जीवानु खादों से जो कि हमारे प्राकरतिक जो जिसे कहते हैं बायो फर्टिलाइजर उनमें कहीं ऐसे बायो फर्टिलाइजर से उनका भी समय समय पे क्योंकि हमने पत्ति लगा तार गन्ने के खितों में जलाई है तो जमीन में जो करते रही है बहुत जादा फायदा नहीं होने वाला है तो एक छोटी सी जानकारी यह थी करना बुने के समय का ध्यान रखेंगे गन्य की जो है हम खाद पहले विशा देंगे करने के खेत की तैयारी बहुत अच्छे तरीके से करिए किसान भाई जैसे भी आप पहले एक मिट्टी बुरबुरी हो जाए इसका भी बहुत बड़ा रोल है इसको हम करें किसान भाई यह चोटी सी जानकारी थी इसके बाद बहुत जल्दी-जल्दी मैं छोटी-छोटी जानकारी के साथ अब लगातार ही शुगर के निकन्य के वीडियो डालता रहूंगा नए किसान भाई इसको सब्सक्राइब करें चैनल को जरूर जिससे कि मैं जो भी जानकारी दूँ आपको लगातार मिलती रहे वैग्यानिक तथ्यों के आधार पर चलें भले ही आप जो है इस बार पांच वीगे में दस वीगे में करके देखें बाकी जो आप अपनी खेती कर रहें मि द्यान देगी नहीं रहे हैं आपने लाला के बहुत सारी ऐसी चीज़े डाली जिसकी शायद उसको जुरती नहीं है तो फसल में वही डालेंगे जिसकी जुरत है मैं प्रयास लगातार करता रहूंगा कि मैं जो भी मेरे पर जानकारी है मैं आपको समय समय पर शेयर करता रह प्रूट